Welcome to our channel, मैं हूं ऐश्वर्या। तो ovulation का टाइम जब आता है तो उससे आप आप 10 कुछ सिम्टम्स होते हैं जो कि ईज़िली बताते हैं कि ovulation का समय है और इस वक्त ही कंसीव करने का अच्छा टाइम है। Ovulation क्यों जानना ज़रूरी होता है? क्योंकि कंसीव जो महिलाएं करना चाहती हैं वो इसी वक्त के दरमियान, इसी वक्त पे अगर ट्राई करती हैं तो कंसीव होने के चांसेस जो हैं बहुत ज़्यादा होते हैं। Ovulation कब होता है? महीने के बीच में महिलाओं को ovulation होता है। इस वक्त जो है, जो कंसीव होने के चांसेस हैं वो दो गुने तीन गुने होते हैं। इन लक्षणों के द्वारा आप ovulation को पता कर सकती हैं, साथ ही कंसीव के लिए ट्राई कर सकती हैं। तो जब ovulation होता है तो जो बॉडी है वो इंडिकेट करना शुरू हो जाता है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊंगी कि क्या लक्षण है। लिबिडो में इंक्रीज़ होना, लिबिडो इंक्रीज़ होना। तो जब ovulation का टाइम होता है, बहुत सारी महिलाएं जो हैं सेक्सुअल अट्रैक्शन आकर्षित होती हैं और ये कहीं ना कहीं ovulation के समय ये इंक्रीजमेंट ज़्यादा हो जाती है। इसलिए ये ovulation का एक सिम्टम्स है, एक तरीके का इशारा है कि ovulation आपके हो रहे हैं। दूसरा ये है कि उस वक्त आपका जो है मूड बहुत बेटर होगा, बहुत अच्छा फील करेंगी। बहुत सारी महिलाएं ovulation के दौरान बहुत अच्छा फील करती हैं। मूड स्विंग्स उनके ज़्यादातर नहीं होते, कुछ महिलाओं के होते होंगे, लेकिन बहुत सारी महिलाओं के मूड्स बेटर होते हैं उस वक्त। तो बेटर मूड भी कहीं ना कहीं ये बताता है कि ovulation का टाइम है। थर्ड ये है कि जब बेटर मूड होगा, आप खुश रहेंगी, तो क्योंकि उस वक्त जो खुद गुड फील करने वाला हार्मोन होता है वो ज़्यादा होता है, वो बढ़ने लगता है, जिसके कारण आप गुड फील करती हैं। अब गुड फील जब आप करेंगे तो आपके स्किन में ऑब्वियस सी बात है कि एक चमक आ जाएगी, आप ज़्यादा अच्छा दिखोगे। तो स्किन में ब्राइटनेस आना, स्किन खुश्क दिखना, ये भी एक सिम्टम्स है ovulation का। उस वक्त महिलाओं के जो स्मेल की जो शक्ति होती है, सूंघने की जो शक्ति होती है, वो बढ़ जाती है। तो सूंघने की शक्ति बढ़ना कहीं ना कहीं ये ovulation की तरफ इशारा करता है। नेक्स्ट जो है, क्या होता है कि ovulation के बाद जब प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स में बढ़ोतरी होती है तो आपके स्तनों में टेंडरनेस, सोरनेस फील हो सकता है। तो ये बताता है कि आपका ovulation हो चुका है एंड प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन्स बढ़ने के कारण ब्रेस्ट में टेंडरनेस फील हो रहा है। अब ovulation के दौरान बहुत सारी महिलाओं को क्रैम्पिंग भी महसूस होती है। ये क्रैम्पिंग कई महीने में एक बार जो है अंडा आपके लेफ़्ट या राइट ओवरी से निकलता है, किसी एक ओवरी से। जिस तरफ के ओवरी से वो निकलता है उस तरफ के ओवरी में आपको क्रैम्पिंग महसूस हो सकती है।
ये क्रैम्पिंग कई बार क्या होता है कि महिलाओं को वो क्रैम्पिंग पीरियड ख़त्म होने के साथ ही बिल्कुल दिन में एक बार क्रैम्पिंग महसूस होती है, जब अंडा बनना शुरू होता है एक ओवरी में मैच्योर होने लगता है और ओवुलेशन के दौरान तक उनको क्रैम्प महसूस होता है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा। कई बार दो दिन बाद या तीन दिन बाद आपको क्रैम्प महसूस होगा। किस तरह ओवरी में आपको महसूस हो रहा है, लेफ़्ट या राइट? इशारा है कि आ, इस मंथ जो है आपका लेफ़्ट या राइट साइड वाला ओवरी ज़्यादा एक्टिव है और वहीं से एग जो है बाहर निकलेगा। नेक्स्ट जो है, बहुत सारी महिलाओं को ब्लॉटिंग की समस्या उत्पन्न हो जाती है, पेट में पेट का फुला होना, ये एल एच हार्मोन्स के बढ़ने के कारण होता है, जिसके कारण महिलाओं को ब्लॉटिंग की समस्या उत्पन्न हो जाती है। स्पॉटिंग की भी समस्या ओवुलेशन के दौरान बहुत सारी महिलाओं को होती है। उसके बाद सर्वाइकल म्यूकस डिस्चार्जेस, जैसे कि डिस्चार्ज थिक होना, ये कहीं ना कहीं ओवुलेशन का एक सिम्टम्स है। सर्विक्स के पोजीशन से भी आप पता कर सकती हैं कि ओवुलेशन आपका नज़दीक है या हो रहा है। तो सर्विक्स के पोजीशन आप फिंगर टेस्ट के द्वारा जान सकती हैं। सर्विक्स जो है आपका ऊपर होगा एंड उसमें नमी होगी, सॉफ्टनेस होगी, तो सर्विक्स के पोजीशन से ईजिली ओवुलेशन का पता लगाया जा सकता है। उसके लिए आपको आपको अपने हाथ और नाखून को साफ़ रखना चाहिए। तो ये सारे सिम्टम्स कहीं ना कहीं ओवुलेशन की तरफ इशारा करते हैं, तो इन सिम्टम्स पे गौर करें और अपना ओवुलेशन जो है कैलकुलेट करें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएँ। धन्यवाद।